Hey guys, welcome to Wealth Dekho dot com. मेरा नाम है देव। आज के इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं best S W P mutual funds in two thousand twenty twenty two. जी हाँ, कि कौन से ऐसे म्यूचुअल फंड है जो सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान्स के लिए सबसे बेस्ट है। सो देखिए गाइस, सबसे पहले बात करते हैं कि सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान आखिर होते क्या है। तो ये देखिए, आप जब भी म्यूचुअल फंड के अंदर एस I P के थ्रू जो इन्वेस्ट करते हैं, एस I P का सीधा ही रिवर्स कहलाता है एस डब्ल्यू पी। मतलब जिस तरह से आप इन्वेस्ट कर रहे हैं सिस्टमेटिक वे के अंदर, उसी तरह से सिस्टमेटिक वे के अंदर ही आप अपना जो फंड है उसमें से पैसा जो है विड्रॉल करके अपने बैंक अकाउंट के अंदर ला सकते हैं। सो गाइस, आपका एस I P का रिवर्सल एस डब्ल्यू पी कहलाता है। और लोग इसको क्यों करते हैं? क्योंकि वो एक रेगुलर इनकम कमाना चाहते हैं म्यूचुअल फंड के थ्रू। तो देखिए, उसके दो तरीके होते हैं। पहला तरीका सिंपली ये होता है कि या, या तो आप ऐसे म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्ट कीजिए जो बेसिकली आपको डिविडेंड्स वगैरह प्रोवाइड करते हैं, लेकिन वहाँ पे प्रॉब्लम क्या होती है, एक तो हर कोई म्यूचुअल फंड डिविडेंड प्रोवाइड नहीं करता, सेकंड थिंग अगर वो प्रोवाइड करता भी तो उसके ऊपर टी डी एस कट जाता है। दूसरी चीज़ होती है एस डब्ल्यू पी के थ्रू, मतलब सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान के थ्रू। तो गाइस, आज समझते हैं कि ये जो सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान है ये काम कैसे करेगा प्रैक्टिकल तरीके से, प्लस कौन से ऐसे बेस्ट म्यूचुअल फंड है जिसके अंदर आप निवेश करके एस डब्ल्यू पी जो है अपना एक्टिवेट कर सकते हैं। तो देखिए गाइस, सबसे पहले अगर मैं बेनिफिट्स की बात करूँ तो पहली चीज़ जैसे मैं बताई कि आपकी एक मंथली इनकम इससे जनरेट हो जाती है। सेकंड थिंग, आपने जो पैसा लगा रखा है वो भी यहाँ पे ग्रो होता रहता है, क्योंकि आप पूरा पैसा एक साथ विड्रॉल नहीं करते, वो सिस्टमेटिक वे के अंदर हर महीने जो है विड्रॉल होता रहता है। तीसरी चीज़ गाइस, यहाँ पे डिविडेंड की तरह कोई भी टी डी एस वगैरह नहीं करता, आप जो पूरा पैसा विड्रॉल करेंगे वो सीधा आपके बैंक अकाउंट के अंदर आता है। चौथी चीज़, आपको फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाती है कि आपको मंथली जो है कितना पैसा फिक्स अमाउंट के अंदर विड्रॉल करना है और कितने समय के लिए। इसमें बात करूँ कि मोस्टली एस डब्ल्यू पी जो है वो कौन यूज़ करता है, तो देखिए जिनको भी एक सेक्योर जो है रेगुलर इनकम का सोर्स चाहिए, या फिर मान लीजिए वो अपना कैपिटल प्रोटेक्शन चाहते हैं, आप एक रिटायरमेंट की एज पे है, आप अपना कैपिटल प्रोटेक्शन चाहते हैं, क्योंकि इन्वेस्टमेंट तो आपने खूब कर दी, अब टाइम आ चुका है विड्रॉल करने का। थर्ड थिंग है गाइस, अगर आप खुद की एक पेंशन इनकम यहाँ पे क्रिएट करना चाहते हैं। फोर्थ थिंग है, अगर आप लेट सपोज कोई भी हाई टैक्स ब्रैकेट के अंदर फॉल करते हैं और टैक्स सेविंग के लिए भी यहाँ पे एस डब्ल्यू पी जो है काफ़ी फायदेमंद रहता है। इसके साथ में गाइस लोगों के डाउट्स होते हैं कि बेसिकली एस डब्ल्यू पी के थ्रू हम लोग जो अमाउंट विड्रॉ करेंगे तो उसके बाद टैक्स कितना लगेगा। तो देखिए, अगर विद इन the आप ट्वेल्व मंथ्स करते हैं सो बेसिकली आपका वो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन बनता है और उसके बाद जो टैक्स है वो आपकी स्लैब रेट के अकॉर्डिंग बनेगा। वहीं पे अगर मैं लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन की बात करूँ तो एक लाख रुपए तक वो एग्जेम्प्ट रहता है। एक लाख के बाद में जितना भी आप कैपिटल जो आपका प्रॉफिट हो रखा है वो आप जो विड्रॉल करेंगे उसके ऊपर आपका दस परसेंट यहाँ पे टैक्स लगेगा। अब गाइस जो एस डब्ल्यू पी है वो आपको कितना अमाउंट करना है तो वो कैसे पता लगेगा, तो इसके लिए हम लोग लेंगे एक ग्रो का सिंपल कैलकुलेटर। इसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो गाइस यहाँ पे आपको टोटल इन्वेस्टमेंट के अंदर जितना आप इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं अगले दस बारह साल में वो आपको यहाँ पे इनपुट करना है। तो मैं मानता हूँ कि आप एक एक लाख रुपए हर साल इन्वेस्ट करेंगे तो आपका बारह लाख रुपए इन्वेस्टमेंट बन जाता है। विड्रॉल पर मंथ के अंदर आप महीने के अंदर कितना विड्रॉल करना चाहते हैं वो आपको लिखना है। वैसे जो रिकमेंडेशन रहती है एक्सपर्ट की वो ये कहती है कि आपको हमेशा पाँच से छः परसेंट आप जो भी आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट है उसका पाँच से छः परसेंट आपको हमेशा एस डब्ल्यू पी यहाँ पे रखना चाहिए। इसके अलावा एक्सपेक्टेड रिटर्न की बात करूँ तो आप जिस म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्ट करेंगे, अगर ऑन एन एवरेज में पास्ट ईयर रिकॉर्ड्स की बात करूँ तो बारह परसेंट का हर कोई म्यूचुअल फंड यहाँ पे रिटर्न आपको दे देता है एज ए सी ए जी आर. उसके बाद में गाइस टाइम पीरियड आपका बारह साल हो गया। तो गाइस अब होगा क्या, बारह साल के एंड के अंदर मतलब बारह लाख रुपए आपने इन्वेस्ट किए थे और बारह साल तक आप सात लाख बीस हज़ार रुपये विड्रॉल कर चुके होंगे, क्योंकि पर मंथ आपका पाँच हज़ार रुपये का इनकम आ रहा होगा। तो गाइस अगर मैं बारह साल के बाद में कैलकुलेशन लगाऊं तो आपने जो बारह लाख रुपए इन्वेस्ट किए वो बन जाएंगे इकतीस लाख रुपए और सात लाख रुपए आपके बैंक अकाउंट के अंदर ऑलरेडी विड्रॉल हो चुके होंगे हर महीने as a five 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 thousand रुपये। तो देखिए गाइस कितना आसान है, मतलब हर महीने आपका पाँच पाँच हज़ार रुपये विड्रॉल भी होता गया, प्लस आपने जो बारह लाख रुपए इन्वेस्ट किए वो सीधे यहाँ पे डबल यानी कि थर्टी वन लाख रुपीज हो जाते हैं। अब गाइस बात करते हैं कि एस डब्ल्यू पी के अंदर आपके कौन से ऐसे म्यूचुअल फंड है दो हज़ार बाईस के अंदर जो बेस्ट साबित यहाँ पे हो सकते हैं। तो देखिए एस डब्ल्यू पी के अंदर अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, इस तरीके से सिस्टमेटिक आप विड्रॉल करना चाहते हैं, तो उसके लिए मैं हमेशा यहाँ पे रिकमेंड करता हूँ आपको सिर्फ इक्विटी जो लार्ज कैप वाले म्यूचुअल फंड होते हैं उनको चूज आउट करना चाहिए। इसके अलावा जो इंडेक्स फंड है उनको आप चूज आउट कर सकते हैं और थर्ड कैटेगरी जो हाइब्रिड वाले जो म्यूचुअल फंड्स होते हैं उसको आप चूज आउट कर सकते हैं। तो अगर मैं लार्ज कैप कैटेगरी की बात करूं तो अगर आप, जैसे मैंने इससे पहले भी एक वीडियो बनाया था जिसके अंदर मैंने आपको large best large cap mutual funds की बात की थी, तो इसके अंदर जो टॉप का जो नाम आता है एक्सिस ब्लू चिप फंड और मिराज असेट्स। तो गाइस इनके अगर मैं रिटर्न्स की बात करूं तो काफ़ी अच्छे रिटर्न इन्होंने पाँच साल के अंदर प्रोवाइड किए, अट्ठारह परसेंट का सी ए जी आर है, पंद्रह परसेंट का सी ए जी आर है और एक्सपेंस रेशियो भी यहाँ पे काफ़ी कम है। तो लार्ज कैप कैटेगरी के अंदर इन दोनों फंड्स के अंदर आप कोई भी चूज आउट कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस अगर मैं इंडेक्स फंड की बात करूँ सिंपली, तो आप यूटीआई निफ्टी इंडेक्स फंड और एचडीएफसी इंडेक्स फंड इन दोनों को आप यहाँ पे चूज आउट कर सकते हैं। दोनों का एक्सपेंस रेशियो यहाँ पे काफी कम है, तो निफ्टी यहाँ पर आपका जो भी रिटर्न्स प्रोवाइड करेगा वही रिटर्न ये प्रोवाइड करेंगे। तो पिछले पांच साल में आप देख सकते हैं सत्रह सत्रह परसेंट का इसने सी ए जी आर दिया है। गाइस अगर मैं हाइब्रिड फंड्स की बात करूँ तो यहाँ पे सिंपली जो है आप या तो बैलेंस फंड ले सकते हैं या फिर एग्रेसिव ले सकते हैं। एग्रेसिव में आप सिंपली यहाँ पे जो है बी ओ आई का एक्से या फिर क्वांट का एब्सोल्यूट फंड ले सकते हैं, जिसने फाइव ईयर्स के अंदर ऑलमोस्ट यहाँ पे ट्वेंटी वन परसेंट और अठारह परसेंट का सी ए जी आर दिया है। इसके अलावा आप यहाँ पे एक बैलेंस फंड भी पकड़ सकते हैं जिसके अंदर एडविलिस का बैलेंस एडवांटेज फंड काफ़ी अच्छा है, जिसने पिछले पाँच साल के अंदर पंद्रह परसेंट का सी ए जी आर दिया है। तो गाइस सिंपली आपको equity large cap index fund और यहाँ पे एक बैलेंस एडवांटेज फंड, ये तीन टाइप की कैटेगरी के म्यूचुअल फंड में से आपको एक एक फंड यहाँ पे चूज आउट करना चाहिए बेस्ट एस डब्ल्यू प्लान्स के लिए। तो guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोगों के कोई भी डाउट्स है कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.